पहले गरीब सरकार के पीछे दौड़ता था, सिफारिश के लिए ढूंढता था लोगों को। आज हमारी योजना ऐसी है कि सरकार को लोगों के पास जाना होता है, खोजना होता है और सुविधा देनी होती है। अब किसी की इच्छा के अनुसार लिस्ट में नाम न जोड़ा जा सकता है, न घटाया जा सकता है। चयन से लेकर के निर्माण तक।
की सावधानियों का जिक्र इस प्रोटोकॉल में किया गया है। पर्याप्त मात्रा में गुनगुना पानी पिएं और प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने वाली आयुष मंत्रालय द्वारा जारी दवाइयां लें। जहां तक संभव हो या चिकित्सक अनुमति दे, प्रतिदिन योगासन, प्राणायाम और ध्यान जरूर करें। पर्याप्त नींद लें और आराम करें। खतरे के संकेतों मसलन तेज बुखार, सांस फूलना, अप्रत्याशित सीने में दर्द जैसे लक्षणों के प्रति सचेत रहें। जो लोग ठीक हो चुके हैं उन्हें अपना सकारात्मक अनुभव अपने मित्रों और रिश्तेदारों से साझा करना चाहिए। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद मरीज को सात दिनों के अंदर फॉलोअप में एक बार चिकित्सक के पास जाना चाहिए। ऐसे मरीज जो होम आइसोलेशन में हैं, अगर उन्हें इस तरह के लक्षणों की शिकायत होती है तो उन्हें निकटवर्ती स्वास्थ्य क्लिनिक में जाकर खुद को डॉक्टर से दिखाना चाहिए। गंभीर मामलों में और अधिक सतर्कता बरतने की आवश्यकता होती है। तो पोस्ट कोविड प्रोटोकॉल जारी किया गया है सरकार की ओर से। अगर आप ठीक हो गए हैं, स्वस्थ हो चुके हैं कोरोना।
पर आधारित साक्ष्यों पर केंद्रित रही। बैठक में टीके के विकास के चरण और इसके वितरण योजना पर भी चर्चा की गई। बैठक में कोविड के विभिन्न पहलुओं के दीर्घकालिक प्रबंधन के लिए जिला स्वास्थ्य कार्य योजनाओं की आवश्यकता पर भी चर्चा की गई। बैठक में प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव ने दो मीटर की दूरी, मास्क और हाथ धोने के उपयोग को बनाए रखते हुए निरंतर सावधानी और रोकथाम की आवश्यकता पर जोर दिया। कई अनुमानों के आधार पर प्रधान सचिव ने आने वाले महीनों के लिए विस्तृत कार्य योजना बनाने के लिए पिछले कुछ महीनों में विकसित किए गए ज्ञान और विश्लेषण पर निर्माण करने के लिए सभी को निर्देशित किया। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता नितेंद्र सिंह हमारे साथ जुड़ रहे हैं। नितेंद्र, कितनी महत्वपूर्ण बैठक ये रही और क्या आगे के लिए कार्य योजना सामने आई है?
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक है। जब प्रधानमंत्री के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बैठक ली, जिसमें कैबिनेट सेक्रेटरी, नीति आयोग के मेंबर और प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर भी थे। और खास बात इस बात पे जोर दिया गया कि जो जिला स्तर पे जो कोविड के मैनेजमेंट की जो एक्सपीरियंस है उसको एक तरह से साझा किया गया कि कैसे इसको और बेहतर तरीके से बनाया जाए। जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि जो वैक्सीन डेवलपमेंट को लेकर के INDIA में क्या हो रहा है, ग्लोबल क्या हो रहा है, उसको लेकर के एक विस्तार से चर्चा हुई, प्रेजेंटेशन भी हुआ और उसमें ये सुनिश्चित किया गया कि आगे आने वाले दिनों में अगर वैक्सीन आता है तो उसकी सप्लाई चेन किस तरह से होगी, उसकी राज्यों तक सप्लाई किस तरह से होगी, जो दूर दराज के इलाकों तक जो ईबिन सिस्टम है जिसमें वैक्सीन जो अभी वैक्सीन।